It is the most important thing to love yourself. ये 21 डेज की मिरर वर्क inner growth की एक्टिविटी में आपको खुद के साथ प्यार भरा रिश्ता कायम करने का सबसे बड़ा अपॉर्चुनिटी मिलने वाला है। So welcome dear friends, I am Dipaali, life and inner wellness coach. आज 21 डेज यानी 3 वीक्स की जो मिरर वर्क की एक्टिविटी Louise Hay की 21 days mirror work की किताब में से हमने ये पूरा प्रोग्राम लिया है। ये एक्टिविटी आपके साथ शुरू करने जा रहे हैं। आज पहला दिन है और आज का टॉपिक है यही लविंग योरसेल्फ। आप आज के दिन में, आज का जो मेन ऑब्जेक्टिव है डे वन का, खुद के साथ का प्यार भरा रिश्ता। दुनिया में सबसे ज्यादा जो चहीता इंसान है, जिसको हम प्यार करते हैं, वो खुद हम है। बट होता क्या है कि हम नोइंगली या अननोइंगली सेल्फ क्रिटिसिज्म में चले जाते हैं, सेल्फ हेट्रेड पर्सनालिटी बन जाते हैं और वहाँ से ही बहुत सारे और इश्यूज होते हैं, जैसे एडिक्शन जैसे इश्यूज, या तो बहुत सारी ऐसी हम गलत आदतें या अपनी खुद की सेल्फ टॉक यानी पुअर लो एस्टीम जो जिसको हम कहते हैं पुअर एस्टीम, सेल्फ एस्टीम बहुत ही बुरा होता है। वैसे बहुत सारे सिम्टम्स यानी कैरेक्टरिस्टिक एंड बिहेवियर देखने को मिलते हैं। सो, आज डे वन लविंग योरसेल्फ से हमारे 21 डेज 3 वीक्स के जो चैलेंज है उसके दरवाजे खोलते हैं, खुद के साथ प्यार भरा रिश्ता बनाते हुए। एंड I am sure आप सब लोग इसके लिए बिल्कुल तैयार है और एक्साइटेड है। करना क्या है, पहले दिन ही बता दूं कि आपको यहाँ पर एवरी डे वीडियो वॉच करने हैं, जो हमने कल के वीडियो में भी देखा था, और साथ-साथ में आपको एक एक्सक्लूसिव नोटबुक बनानी है, जर्नल लिखने के लिए। कोई रफ पेज ले लिया, आज डे वन का एक्टिविटी कर लिया, दूसरे दिन कुछ कोई और रफ पेज लिया, ऐसा नहीं, एक्सक्लूसिव, राइट? और इसके ऊपर काम करना है और साथ-साथ में मिरर कर के सामने खड़े रहते हुए आपको मिरर में जो affirmation बोलने हैं, मिरर एक्टिविटी करनी है, वो भी करनी है। क्यों मिरर एक्टिविटी करनी है वो आप अब बिल्कुल अच्छी तरीके से समझ गए हैं। I am sure आपको बहुत ही अच्छे एक्सपीरियंस होने वाले हैं, आपकी लाइफ बेहतर बनने वाली है, सकारात्मक बदलाव आपकी लाइफ में आने वाले हैं। सो, चलिए शुरू करते हैं। डे वन में क्या करेंगे हम? आज मिरर वर्क की एक्सरसाइज में लविंग योरसेल्फ के थीम के ऊपर काम करेंगे। एवरी डे अलग-अलग थीम होगी और एवरी डे अलग-अलग एरिया में काम करेंगे और अननोइंगली नोइंगली जो हमारी लिमिटिंग बिलीफ है उसको पहचान के निकालेंगे। It's a beautiful journey. So what you have to do today, first day, stand और sit in front of your bathroom mirror.
शुरुआत में किसी को लगेगा ना कि ये क्या कर रहा है मिरर के सामने खड़े रहते हुए, परिवार वाले को भी या किसी को भी। So use your bathroom mirror, खड़े रहे या बैठे, look into your eyes, अपनी आंखों के सामने देखे, थोड़ी देर तो सिर्फ देखे, चुराए मत नजरे, देखे अपने आप को। Take a deep breath and say this affirmation. लंबी गहरी सांस ले और अपने आप को ये affirmation कहे। अब ये जो बोलना है वो आपको कहना है, I want to like you. I want to really learn to love you. Let's go for it and really have some fun. I want to like you. I want to really learn to love you. Let's go for it and really have some fun. मुझे तुमको पसंद करना, प्रेम करना, I want to like you means कि मुझे तुमको पसंद करना मैं चाहता हूँ। मैं सच में तुम्हें प्यार करना सीखना चाहता हूँ। एंड चलो हम शुरू करते हैं और बहुत मज़ा आएगा, ऐसे कहना है हिंदी, इंग्लिश, गुजराती, मराठी में। Take another deep breath and say, now second step, I am learning to really like you. मैं सच में तुम्हें पसंद करना सीख रहा हूँ। खुद के साथ ये बात करनी है। I am learning to really love you. मैं सच में तुम्हें प्यार करना सीख रहा हूँ। See, this is so beautiful. Tell, tell yourself. This is the first exercise. And I know it can be a little challenging, but please stay with it. Keep, you know, taking a deep breath, look into your eyes, use your own names as you say, I'm willing to learn to love you. आपको शुरुआत में हो सकता है कि थोड़ा चैलेंजिंग लगे, थोड़ा ऑकवर्ड लगे, बट जस्ट डीप ब्रेथ भरते रहिए, गहरी लंबी सांसें, और अपने आंखों के सामने देखते रहे और कॉन्स्टेंटली अपना नाम यूज करते हुए बोलते रहे। क्या? I am willing to learn to love you. मैं बिल्कुल पूरी तरीके से तैयार हूँ तुम्हें प्यार करना सीखने के लिए। फिर अपना नाम बोलिए, जैसे Dipaali, I am willing to learn to love you, I am willing to learn to love you. Just do that, it's so beautiful. Throughout the day, even now step number 6, throughout the day, each time you pass a mirror or see your reflection, please repeat these affirmations, even if you have to do it silently. आप कभी भी कैसे भी, इन शॉर्ट, ये तो स्पेशल एक्सक्लूसिव मिरर के सामने किया, बट जब भी आप मिरर के वहां से पास हो रहे हैं या आप कहीं पे आपने विंडो या कहीं पे भी आपका रिफ्लेक्शन देखा, please repeat this reflection, I am willing to learn to love you.
Even if you have to do it silently, just do that way, but करिए, साइलेंटली बोलिए पूरे दिन में, अपना रिफ्लेक्शन कहीं देखते हुए या कहीं पास हो रहे मिरर के सामने या एक्सक्लूसिव मिरर के सामने खड़े होते हुए भी बार-बार भी पूरे दिन में जब भी मौका मिले ये करें, चाहे साइलेंटली करे, कोई आसपास है तो। बट ये आज का आपका मिरर वर्क एक्सरसाइज है। I know it's very interesting. So the power is within you, your day one journaling exercise. ये मिरर वर्क के बाद आपको क्या लिखना है, journaling exercise is very important. So journal में आपको क्या लिखना है, the power is within you के ऊपर आज का एजेंडा है और स्टेप वन उसमें क्या करना है वो भी समझ लेते हैं। After you finish your mirroring, you know, morning work, write down your feelings and observation. ये मिरर वर्क मॉर्निंग में करना है ऑब्वियसली, और उसके बाद आपको जर्नलिंग वर्क तुरंत शुरू कर देना है। Write down your feelings and observation. आपने जो भी मिरर वर्क करते वक्त आपकी फीलिंग्स है, आपका जो ऑब्जर्वेशन है खुद के लिए, वो आपको लिखना है। That is the first step. Did you feel angry और अपसेट और यू फील लाइक सिली? आपको वैसा करते हुए गुस्सा आ रहा था या अपसेट या फुलिश सिली एक्टिविटी लग रही थी, व्हाटएवर इट इज, लिखना है। That is step one. Step two, six hours after finishing your morning mirror work, again write down your feelings and observation. छह घंटे के बाद आपका मॉर्निंग मिरर वर्क कंप्लीट हो जाए, उसके बाद अगेन आपको क्या करना है, राइट डाउन योर फीलिंग्स। आपकी छह घंटे के बाद भी क्या फीलिंग्स है, आज की मॉर्निंग मिरर एक्टिविटी की फीलिंग्स क्या है, वो अगेन एक बार ऑब्जर्वेशन और फीलिंग्स लिखनी है। As you continued to practice your mirror work, you know, formally and informally, did you start believe what you were saying to yourself? क्या आप जब फॉर्मली या इनफॉर्मली मिरर वर्क एक्टिविटी करते हैं तो did you start believe, क्या आप बिलीव करना स्टार्ट शुरू कर दिया? What you were saying to yourself, जो आपने अपने खुद के साथ कहा था वो आपने बिलीव करना शुरू कर दिया। Observe and write down that. Keep track of any changes in your behavior or your belief over the course of the day. Right? आपको क्या करना है, आपके जो भी बिहेवियर में चेंजेस आता है उसको ट्रैक करो पूरे दिन में। आज का जो डे वन है उसके बिहे वो मिरर वर्क एक्टिविटी और ऑब्जर्वेशन या लिखा, उसके बाद keep track of any changes in your behaviour, जो आपके बिहेवियर में कोई चेंजेस आते हैं और एनी बिलीफ में, तो ये आपको ये भी लिखना है। Did the exercise get easier और did you continue to find it difficult after doing it while? आपको क्या करना है, अगेन ये क्वेश्चन है जो लिखना है इसका आंसर जर्नलिंग में। Did the exercise get easier, क्या एक्सरसाइज आपके लिए इजी थी?
और did you continue to find it difficult after doing it while, या तो आपने वो एक्सरसाइज करने के बाद डिफिकल्ट ही लगी, you know after the exercise you find like difficult थोड़ी समय के लिए, तो वो भी आपको जर्नल में लिखना है। And point number 4, at the end of the day before you go to bed, very very important अब आता है, write down what you learn from doing your mirror work. आपने मिरर वर्क, आज का डे 1 के मिरर वर्क से आपको क्या सीखने को मिला, what you learn from doing this mirror work, वो आपको लिखना है सोने से पहले। सो दिस वे आज का ये मिरर वर्क है, जर्नलिंग वर्क है डे 1 का। I am sure it's very easy and you can do that. And आज का affirmation देख लेते हैं, आज का heart thought for a day. ये आपको अपने हार्ट को ओपन करने के लिए ये थॉट है, उसको पूरे दिन में याद करना है। I am open and receptive. और ये पर्टिकुलर आज का जो थॉट है डे 1 की जर्नल में ऊपर हेडिंग लिख दीजिए, जर्नल जो आपकी बुक है, डायरी बनाएँगे, उसके ऊपर जर्नल के ऊपर डे 1 और लिखिए आपने डे 1 की राइटिंग एक्सरसाइज करने के बाद ये जो है I am open and receptive, ये affirmation भी आपको 21 टाइम्स लिखना है। So this is what the work of the day. So आज डे 1 का यहाँ पर वर्क कंप्लीट होता है। अब आज का सबसे इम्पोर्टेंट वर्क है मेडिटेशन, जो आपको सुबह और रात को सोने से पहले करना है, क्योंकि ये 5 मिनट का ही है, 5 से 7 मिनट से ज़्यादा लंबे कोई मेडिटेशन नहीं है। और ये एवरी डे अलग-अलग थीम के ऊपर है। आज है लविंग योरसेल्फ के ऊपर। और ये मेडिटेशन, जैसे मैंने कहा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी ऑनलाइन स्कूल की लिंक है, वो लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे और वहाँ पे जाएँगे तो साइन अप फॉर फ्री का बटन आएगा, उसके ऊपर साइन अप पर क्लिक करेंगे और आपका ईमेल एड्रेस और पासवर्ड सेट करेंगे, यूज़र आईडी पासवर्ड जैसे हम ईमेल अकाउंट बनाते हैं वैसा ही। और जैसे ही आप उसमें login, you know sign in करेंगे, आप इनसाइड जाएँगे लॉगिन में, तो वहाँ पर हिंदी, इंग्लिश, गुजराती, मराठी के अलग-अलग सेक्शन में डे वाइज के मेडिटेशन के वीडियोस देखने को मिलेंगे। डे 1 का मेडिटेशन आपको सेलेक्ट करना है, जो भी भाषा पसंद करनी है वो सेक्शन में जाते हुए, और उसको हेडफोन या ईयरफोन से सुनना है। पूरे दिन में हो सके तो बहुत अच्छी बात है, या तो मॉर्निंग में या तो इवनिंग में ज़रूर से सुनना है। दोनों टाइम कर सके तो और ज़्यादा अच्छा है। और वैसे ही आज के डे का काम करें, कल हम नई एक थीम और नए एक मैसेज के साथ मिलेंगे।